हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने IQ9 Pro Android वाइल फोन में आप जो है Draw E सेटिंग को आप यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह Draw E सेटिंग जो है काम कैसे करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में जानकारी द है अब इसके अगले पेज में आपको आपको आपके है इसे Гएा वाला एप्सलेक्ट कर लेता हूं मैं यहाँ आपमने याप एप select करने जा रहे हुं Message का Message का app मैंने select कर लिए देखे ऊपर आपको Alphabet का E draw करना है तो देखे हैं यहांपे क्या होगा आपका76 का App आपका open हो जाएगा इसी तरीके सा अगर आप कोई भी एक App आप select कर सकते हैं कोई भी App आप select कर लिजिए ठीक है जिस app को आप जालतर यूज़ करते हैं उस app को select कर लीजिए ठीक है और कभी भी आप अपने phone off screen पे phone पे e-draw करेंगे तो आपका वो direct app open हो जाएगा ठीक है setting इस तरीके से काम करती है draw e-setting ठीक है अब मैं आपको यह draw e-setting को ढूंड़ने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके phone में इसके लिए आपको करना है क्या mobile phone का setting page open करना है setting page में आपको सबसे उपर यह search icon select करना है और यहां पर आपको सबसे उपर search bar में type करना है draw draw type करना है तो आपको नीचे की side यह draw से related आपको काफी सारे option मिल जाएंगे इसमें आपको नीचे यह draw e का option select करना है ठीक है तो यहां पर आपका जो mobile phone जो आपको directly setting में लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में